कि नमस्कार आप देख रहे हैं हर्याना नीज़ और मैं हूँ आपके साथ छुभेंदु शिंग और कर लेते हैं खब रोगा चुभेंदु सिंग और रुख कर लेते हैं खब रोगा झाल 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 नमस्कार आप देख रहे हैं हरयाना न्यूज और मैं हूँ आपके साथ शुभेंदु सिंग और रुकर लेते हैं खबरों का नमस्कार आप देख रहे हैं हरयाना न्यूज और मैं हूँ आपके साथ शुभेंदु सिंग और रुकर लेते हैं खबरों का झाल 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 देख का सबसे बड़ा खुटाला माने जा रहा है टूजे स्पेक्टरम केस में कोर्ट ने सभी आरोपियों को बरी कर दिया है कोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि सरकारी वकील आरोप सावित नहीं कर पाए जज ओपी सेनी ने कहा कि अबियोजन पक्ष से ये बात साबित करने में वो नाकामियाब रहा कि दो पक्षों के बीच पैसों का लिंदिन हुआ है आपको बता दें कि कोर्ट के फैसले से पहले परिसर में भारी भीड थी जज सेनी ने भीड के चलते आरोपियों को कोट ना पहुँच पाने पर कारवाई स्थगित कर दी और एक बार फिर जब दुबारा कारवाई शुरू हुई तो उन्होंने अपने एक लाइन के फैसले में कहा कि सरकारी वकील आरोप सावित करने में नाकाम रहे हैं तूजी खोटाले पर फैसले के बाद राजे सभा में विपक्ष ने जब कर हंगामा किया विपक्ष नेता गुलाम नभी आज़ाद ने राजे सभा में इस मुद्दे को उठाया कॉंग्रिस नेता का बिल्सिबल ने भी फैसले के बाद कहा कि बीजेपी और पीए मुद्दी ने इस मुद्दे को लेकर गलत महौल बनाया और अब हुने इस मुद्दे पर बात करनी बंद करनी चाहिए CBI के प्रवक्ता अभी शेक दयाल ने कहा है कि टूजी खोटाले से संबंदित फैसले की प्रथम द्रश्टिया समिक्ष्या के बाद ऐसा प्रतीत होता है कि अब्योजन की तरफ से आरोपो को आगे बढ़ाने के लिए पेश किये गए प्रमाणों पर संबंदित अदालत ने उचित तरीके से विचार नहीं किया CBI इस मामले में जरूरी कानूनी कदम उठाएगी पूर्व क्रिकेट के लाड़ी और आजसबा संसत सचेंदा दूर्जर कर ने आज संसत में पहली बार बहस में हिस्ता लिया लेकिन सचेंद का ये डेबियू अच्छा नहीं रहा विपक्ष के जोड़दार हंगामे के कारण राज्जे सभा की कारवाई को कल तक किले स्थागित कर दिया क्या तूजी खोटाले में सभी आरोपियों के कोट से बरी होने पर हर्यारा में नेता परतिपक्ष अभेच खोटाला ने सीवी आई को केंद्र के भाजपा सरकार की कटपुतली बताया अभेच ने कहा कि सीवी आई पर भाजपा सरकार का सीधा दबाव रहा है जो स्वज़े से सबूतों के अभाव में आरोपिय कोट से बरी हो गए वहीं अस्वाहिल के मुद्धे पर एनलो साथ मार्च को दिली के रामलीला मैदान में आरपार के लड़ाई लड़ने जा रही है जिसके लिए किसानों के साथ मिलकर पार्टी हग के लड़ाई लड़े की मखे मंतुरी नितीश कुमार ने गोपाल गन जुले के सासा मुसा नीची चीनी मिलके बॉलर फटने से हुए हादसे में मरने वालों के प्रती गहरी समवेदना व्यक्त ही है मुखे मंतुरी ने इस हादसे को अत्यां दुखत बताया है और इस हादसे में मरे लोगों के परिजनों के प्रती गहरी समवेदना व्यक्त की है फिल्म निर्माता संजलीला भंसाले के फिल्म सी विवादों से निकलने का नाम नहीं ले रही है आपकवदादे की करणी सेना किस संस्थापक लुकेंदर सिंग कालवी ने खुशना की है कि यदि पदमावती फिल्म को रिलीज किया गया तो करणी सेना दिली एंसियार में चक्का जाम कर आंदूलन करेगी लुकेंदर सिंग कालवी ने अपने बयान में कहा कि इस फिल्म में इतिहास के तथियों से छिर्चाट की गई है रानी पदमावती का चित्रन गलत तरीके से किया गया रानी पदमावती राजस्तान की आनबान और शान से जुड़ी है वो रानी पदमावती के वंचच हैं वो रानी पदमावती का अपमान किसी भी कीमत पर बरदाश्त नहीं करेंगे गुजरात में राकापा के नव निर्वाचित विधायक कंधाल जड़ीजा को पोरबंदर जुले में कथे तौर पर दंगा करने और एक पुलिस अधिकारी की पिटाई करने को लेकर आज किरफतार कर लिया गया हाल ही में हुए राजे विधानसबा चनाव में राकापा से जीतने वाले जड़ीजा एक मात्र विधायक है पले सदिक्चक शुभा बुटादा ने कहा है कि गौड मदर और दिवंगत संतुक बेन जड़ीजा की विधायक पुत्र और साथ अन्य को पोरबंदर में राना वाव पुलिस थाने में दंगा करने एक अधिकारी की पिटाई करने और संपत्ति को नुक्सान पहुचाने को लेकर गिरफ्तार किया गया है हिमाचल प्रदेश के नए मुखे मंतरी के नाम को लेकर अभी बिशंत से बरकरार है पार्टी की जीत के चार दिन बाद भी अभी तक मुखे मंतरी के नाम पर सहमती नहीं बन पाई है सुत्रों के अनुसार जेपी नड़ा और प्रेम कुमार थूमल दोनों रेज से बाहर हैं और पार्टी ने हारे हुए नेता की बजाए किसी विधायक को ही सीम बनाने का निर्ने लिया है तीन तलाग रोकने के लिए रोकसभा में मुसलिम महिला विवा अधिकार संडरक्शन विधायक कल पेश हो सकता है पिछले हफते कैबिनेट ने इसे मंजूरी दी थी सरकार ने इस बिल को पास कराने के लिए पूरी तैयारी कर ली है बीजेपी के ओर से पार्टी के सभी संसदों को विब चारी कर इस मामले को लेकर संसद में मौझूरी का आदेश दिया गया है इसे पहले बुद्वार को संसत में सरकार की ओर से कहा गया था कि तुन तला के खिलाफ विदहयक तयार करने में मुस्लिम संगठनों से कोई विचार विमर्ष नहीं किया गया और यह मुद्दा लेंगिक समानता और महिलाओं की गरिमा की मानविय अवधरना से जड़ा हुआ है जिसमें आस्ता और धर्म का कोई संबंद नहीं है लड़ाकों विमान स्क्वाइडरनों की खटी संख्या का सामना कर रही वायुसेना ने हिंदुस्तान एरोनाटिक्स लिमिटेड से 83 तेजस विमान हासिल करने के लिए रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल जारी किया है तेजस हलके लड़ाकों विमान है और वायुसेना चालेस विमानों का ओर्डर पहले ही एचेल को दे चुकी है आधिकारिक सुत्रों ने बताया है कि तेजस सौदे पर आगामी पांच महिनों में हस्ताक्षर होने की उमीद है इन 33 विमानों में से 10 का इस्तमाल प्रशुक्षन के लिए किया जाएगा लोगसभा में हिसार से इनलो सांसा दुश्यन चौठाला ने शुनेकाल में सरकारी स्कूलों में दिन के समय बिजली सप्लाइट ठप रहने का मुद्दा उठाया औरोने कहा कि सुबह 9 से 3 बजे तक गाउं देहात में बिजली नहीं होती जिससे स्कूलों में बच्चे कंप्यूटर नहीं चला पाते ऐसे में डिजिटल इंडिया का सपना कैसे पूरा होगा कैसे बच्चे तक्नीकी रूप से शिक्षित होंगे संसर दुशन चोटाला ने साथी बताया कि देश के 37 प्रतीशत स्कूलों में अब तक बिजली नहीं पहुंची है ऐसे में शिक्षा का अधिकार भी अधूरा है संसर दुशन चोटाला ने सरकार से अपील करते हुए सुझाद दिया है कि स्कूलों में बिजली की कमी को पूरा करने के लिए सोलर पैनल लगा जाएं चन्डीगर में प्रदेश के मुखे मंतरी मनोहरलाल खटर ने सुशासन सहीयोग्यों के साथ एक बैठा की इस दोरान मुखे मंतरी मनोहरलाल ने अधिकारियों को कई निर्देश दिये प्रदेश के सीम ने कहा है कि हर्याना में महिलाओं की सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए उतर प्रदेश की तर्च पर हेलप लाइन नंबर 1.091 को केंद्रिकरत किया जाएगा सीम ने साथी कहा कि विशेश महिला पुलिस अधिकारियों की भी तैनाती की जाएगी साथी विशेश महिला पुलिस अधिकारियों की तैनाती राजी के दो जिलों में पाइलेट आधार पर की जाएगी और उसके बाद इन अधिकारियों के तैनाती प्रदेश के दूसरे जिलों में होगी C.M. ने साथी कहा है कि हर्याना रोडवेज में कारेरत कंडेक्टरों के व्यवार को सर्वत्तम करने के लिए प्रदेश के दो जिलों में पाइलेट आधार पर कंडेक्टर्स को प्रशुक्षन दिलवाए जाएगा परिदाबाद में नेशनल CST हब योचना के तहट दलित कारुबारियों के लिए राजजस्तरी सेमिनार का आयुजित किया गया जिसका शुभारम प्रदेश के उद्योग मंत्री विपल गोयल ने दीव जलाकर किया कौरतलब है कि दलित कारुबारियों और दलित युवाओं को द्योगों से जोड़ने के लिए कुल 24 सेमिनार आयुजित किये जाने है इसी के तहट आज प्रदेश सेमिनार सुरचकुण में आयुजित की गई फरिदाबाद में लगू सची वाले सहित पांच अलग अलग जगाहों पर मौक्ट्वल कायुजन किया गया इस बारे में जानकाली देते हुए जलाओ पायुक्त अतुल दुएदी ने बताया है कि फरिदाबाद के पास सोहना में 30 भूकम के जटके लगे जिसके चलते फरिदाबाद में भी बहुत नुक्सान हुआ जिस पर सभी विभागों ने मिलकर लोगों की मदद की और उन्हें बचाया किया फरिदाबाद में आबदा प्रबंधन विभाग के आदेश पर की गई भूकम को लेकर मौक्ट्रिल लोगों के लिए मजाग बंती हुई नजर आई भूकम पाने के बाद साइरन पर लोग लगु सचवाले से भागने की बजाए साइरन बजाने वाले को खड़े होकर देखना शुरू कर दिया तो वहीं ऐसा देखने पर पुलिस कर्मियों ने चबरन लोगों को लगु सचवाले की इमारत से बाहर निकाला और बताया कि भूकम पाया है तो भागने की बजाए वहां से लोग टहलते हुए निकले वहीं जहां एक और पूरे प्रदेश में मौक्डुल किया गया वहीं फरिदाबाद में भूकम आबदा प्रबंधन को लेकर की गए मौक्डुल केवल दिखावाद साबित हुई लगे उसे जवाले में आयोजेत इस मौक्डुल में पूरे चिला प्रदेशासन के अधिकारी मौझूद रहे लेकिन किसी की भी नजर वहां लगे आग पुझाने वाले सिलेंडर सिस्टम पर नहीं पड़ी जहां एक दो नहीं बलकि 50 से भी ज्यादा सिलेंडरों की मौक्रिया बल कि टीम सेना स्वास्ते विभाग अगनी शमन रेड क्रॉस की संगत रूप से मौक्डुल की गई रहतक में पांच जगहों पर मुखे स्काई टेक मौल मौडल स्कूल सिविल हॉस्पिटल डियल अफ कालॉनी विकास सदन पर मौक्डुल किया गया मौक्डुल में सभी टीम के सदस्यों ने खायलों को निकाल कर प्रात्मे को पुचार कर अम्बुलन्स से पी जए रेफर किया जेला उपायों की अश्करक ने बताया कि इस मौक्डुल का उद्धिश्य आद्धा की समय कैसे बचाव और रहात पहुचाई जाए उसको लेकर है साइबर सुडिय गुरुग्राम में भी साथ जगहों को मेगा मौक्डुल के लिए चुना गया सुबह दस बजे हूटर बजाकर लोगों को भुकंप आने की सूचना दी गई और इमारतों के अंदर मौजूद लोगों को बाहर निकालने का काम किया गया साथी मेट्रो स्ट्रेशन पर यात्रियों को सुरक्षित निकालने का अभ्यास भी किया गया बुकंप जैसी आबदा से निपटने के लिए की गई मौक्ट्रियल में जुले के सभी विभागों के साथ साथ सी आर पी एफ आर्मी एनेसजी को भी शामिल किया गया था ये मौक्ट्रियल मजी एफ मौल, मजी आई, रेल, विहार, लगुसे चवाले, वेप्रो कंपनी, हॉन्टा कंपनी और हुड़ा सिटी सेंटर मेट्रो स्टेशन पर भी की गई थी तेरा प्रमुग गुर्मीत राम रहीम की मौबोली बेटी और राजदार हनी प्रीत को आज पंचकुला के सी जेम कोट में पेश किया गया हनी प्रीत को अमबारा जेल से लाकर पंचकुला के कोट में पेश किया गया हानिप्रीद के साथ-साथ, पंद्रा और आरोपियों को भी कोट में पेश किया गया फरिदबाद में दहेच के दानवों ने एक और विवाहिता को मौत के खाट उतार दिया फरिदबाद के पल्ला अलाके में पती, साथ, ससुर और परिवार के दूसरे लोगों ने विवाहिता को तेजाब पिला कर उसकी हत्या कर दी फिलाल पुलिस ने सभी आरोपियों के खिलाब 304 B और 34 IPC के तहत मामला दर्च कर जाँच शूरू कर दी है पत्रकारों के आवाज बंद करने के लिए हत्या के मामले आए दिन सामने आते रहते हैं लेकिन अब चर्की दाधरी में एक और पत्रकार के हत्या का संसनी खेज मामला सामने आया है चर्की दादरी के उमरवाज काओं का रहने वाला युवा पत्रकार राजेश यौरान की अक्याद बदमाशों ने हत्या कर दी और शब को खलियाना रोड पर सड़क किनारे फेक दिया रतक राजेश के परिजनों ने आरूप लगाया है कि राजेश की हत्या पैसों के लेंदेन को लेकर की गई है दरसल राजेश पत्रकारिता के साथ-साथ शेयर ब्रुकर का बिजनिस भी करता था वहीं परिजनों की शिकायत के अधार पर अग्यात बदमाशों के खिलाव फत्या सहित अलग अलग धाराओं के तहत मामला दर्श किया गया है डिजिटल वाल्ट कंपनी मोबी कुएक के खाते से ऑनलाइन 19 करोड 60 लाख रुपे फ्रॉट के मामले में गुरुगराम पुलिस के साइबर सेल ने नेजी बैंक के मैनेजर को गरफतार किया है पुलिस के मताबिक मामले में ये दूसरी गरफतारी है पुलिस गरफत में आये शक्स मुंबई का रहने वाला है और मुंबई में ही एक नेजी बैंक में मैनेजर है जिसके बाद पुलिस आरोपी को च्छे दिन के पुलिस डिमांट पर लेकर पूच्टाच कर रही है यमिननगर के कजबा मुस्तफ़ाबाद इलाके के भगवानपूर गाउं में जहरीला पदार्द खाने से एक पूरे परिवार के लोगों की हालत खराब हो गई इसकी सूचना मिलते ही आसपास के लोगों ने पूरे परिवार को अस्पताल में भरती करवाया अस्पताल में भरती होने के बाद परिवार की एक लड़की की मौत भी हो गई जबकि दादी और दो भाई की हालत में सुधार बताई जा रही है पुलिस ने जाच शुरू कर दी है लेकिन इन सभी ने क्या खाया इसका पता अभी तक नहीं चल पाया है फत्यआबाद में ससुराल वालों ने दमात की पिटाई कर उसे अधमरा कर दिया जानकारी के मताबग हैल सत्वीर को उसके ससुराल वालों ने लोही की डॉज लाठी डंडों से पीटा और उसका अपरहन करने की कोशिश की सत्वीर ने कहा कि उसका उसकी पत्नी से तलाक का केस फत्यवाद की कोट में चल रहा है हाल ही में कोट की तरफ से प्रापटी को लेकर फैसला सत्वीर के हक में सुनाए किया जिसके बाद से ही उसके ससराल वाले उस पर हमला करने की कोशिश कर रहे थे सत्वीर ने कहा कि ऐसा पहली बार नहीं है इससे पहले भी कई बार उस पर हमले हो चुके हैं अलाकि वारदात की सारी तस्वीरे सीसी टीवी कैमरे में कैद हो गई है फिलाल इस मामले को लेकर सिटी थाना के सेच्चो सुरेंदर कमबूस ने कहा है कि आट लोगों के खिलाफ एफ आई आर दर्च कर जांच शुरू कर दी गई है बादुरगर के लाइन पर इलाके के शंकर गारडन के कूडे के ठेर से भृण मिला है नगर परिशत के पूर्व चेर्मेन रवीक खत्री ने भृण होने की सूचना पुलिस को दी पुलिस ने मौके पर पहुंच कर जांच परताल शुरू की फिलाल भृण के लिंक की जांच के लिए पुलिस पोस्ट माटम रिपोर्ट का इंतजार कर रही है प्रोण मिलने के मामले में नगर परिशत के पूर्व चेर्मेन रवीक खत्री ने भी इस कटना के लिंदा की और कहा कि उन्होंने आज के आधुने क्यूग में भी प्रोण हत्या का प्राद होना लोगों की संकीन मानसिक्ता का परिचायक है खबरे और भी हैं दिखाएंगे आपको लेकिन यहां रुकेंगे एक चोड़ से ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है और रुक करते हैं आप खबरों का बिल्य अनसियर सहित पूरा उतर भारत में ठंड का सितम जारी है पहाडों पर बर्वबारी भी हो रही है और मैदानों में कोहरे का कहर जारी है कोहरे ने सड़कों पर वाहनों की रफतार थाम दी है विजिबिलिटी में रगातार गिरावट की वजह से सड़कों पर गाड़ियां रेंग रिंग कर चल रही है कोहरे के चलते दिल्ली पहुंचने वाली 15 ट्रेने कैंसिल हो गई और 30 ट्रेने देरी से चल रही है पानिपत में कोहरे का कहर आज सुभे से ही चाया रहा और विजिबिलिटी बिलकुल ना के बराबर हो गई जिसके चलते जीटी रोड पर वाहन रेंगती नजर आए हलाकि रात और सुभे साड़े शे बजे तक धुंद पढ़ने के कोई आसार नहीं थे अचानक पड़े इस थुंद से लोगों को अपने कार्यों पर पहुंचने में परिशानी हो रही है किसी चैनल से इस ताक्षातकार के दौरान फिलमें सितारे सल्मान खान और शिल्पा ने वालमी की समाज पर नीचा दिखाते हुए आपती जनक टिपणी की थी जिसको लेकर प्रदेश के साथ साथ तोहना के वालमी की समाज में रोश है इस विवादे टिपणी की चलते आज वालमी की समाज के लोगों की बैठक हुई रोश मर्च निकलते हुए शहर के मुख्य भगवान वालमी की चौक पर सल्मान के साथ शिल्पा का पुतला चला गया इस प्रदर्शन की दोरा नारे बाजी करते हुए सल्मान और शिल्पा पर मामला दर्ज करने की मांग भी की गई है समाज के गुसाय लोगों का कहना था कि प्रशासम को इस से पहले वो ग्यापन के मात्यम से सूचना दे चुके हैं पर कोई कारवाई नहीं हुई है इसको लेकर उनके मन में रोश है अगर निकट भविश्य में कोई उचित हल नहीं हुआ तो वो शहर में सल्मान और शिल्पा के फिल्म का प्रदर्शन नहीं होने नेगे पलवल जुले में जुला बागवानी विभाग द्वारा पॉली हाउस और नेट हाउस लगाने पर दी जाने वाली सबसीडी के अंतरगा 36 पॉली हाउस और नेट हाउस लगा जा चुके हैं पॉली हाउस में की जाने वाली खीरा और शिम्ला मिर्च की संरक्षित खेती किसानों के लिए फायदे का सौदा साबित हो रही है। पलवल जिला बागवानी के अधिकारी डॉक्टर अशिम्ला मिर्च में एक रंग नहीं बलकी छे रंगों की शिम्ला मिर्च पैदा कर अच्छा लाब और उत्पादन ले सकते हैं। प्रतला के बगवला गाउं के अंबेटकर भवन में हरीजन अंगनवाडी केंद्र खोलने को लेकर गाउं दो धड़ों में बढ़किया है जिससे गाउं में तनाव का माहौल बन चुका है और गाउं के तूनों पक्ष मामले को लेकर विधायकारले पहुंचे जहां विधा प्रतला के सुरक्षा खत्रे में आ सकती है क्योकि कई लोग वहां बैटकर शराब पीते है और जुवा खिरते हैं वेतना मिलने से नराज बल्लबगर नगर निगम के करमचारियों ने नगर निगम के मेंगेट पर ताला लगा दिया है नगर निगम के साथ हजार से ज्यादा करमचारियों को इस महीने का वेतन नहीं मिला है और इसी के चलते करमचारी परेशान है नराज करमचारियों ने सरकार और अधिकारियों के खिलाफ जमकर नारे बाजी की और वेतन मिलने तक धरना जारी रखने का एलान किया गोहाना के धनाना गाउं के कनोहर ब्रांच तूटने से अच्छे सो एकर जमीन पानी में डूब गई है जिसके साथ ही पानी लगातार खेतों में बढ़ रहा है अभी तक पानी को रूपने के लिए वेभाग की और से कोई पुखता अंतसाम नहीं किये गए किसानों का रूप है कि नहर में शमता से ज्यादा पानी छोड़ा गया नहर के तोटने से किसानों की खेती में खड़ी गेहों की फसल पूरी तरह से बर्बाद हो चुकी है किसानों ने सरकार से मांग की है कि वो जल से जल इस और थ्यान दे कुरुक्षेतर मितीन दीवसी राजस्तर ये कला उतसव का शुभारम किया गया कलाउत्सव का आयोजन हरियाना स्कूल चिक्षाव परियूजना परीशत की ओर से किया गया इस मौके पर कुरुक्षेत्र के उपायुक्त सुमेदा कटारिया ने मुक्यात्य॥ी के तौर पश्रकत की कलाउतसव के मौगे पर मुक्यातिती उपायूत् सुमेदा कटारिया ने कहा है कि पत्रिस्पर्धा और इस्पर्धा के आयुजन से विद्यारतियों की नाकेवल परतिबा निकष्टी है बलके उनका विश्वास भी बढ़ता है ऐसे आयोजनों से विद्यार्थियों में मंच के प्रती रहने वाली जुज़क दूर होती है और आत्मे विश्वास का संचार होता है सर्वशिक्षा अभ्यान की जला समनवयक अरूम आत्री ने कहा है कि तुई दिवसीय राजस्तरियक अलाउत्सव में प्रदेश के 22 जुनों से कक्षा 6-8 वर के 800 विद्यार्थी अलग-अलग प्रती भागों में हिस्सा ले रहे हैं इस आयोजन में समूगान, समून, रित्य, विज्वल आर्ट्स और थीयटर के प्रतियोगिताओं को शामिल किया गया है गुजरात के रहने वाले नट्टू भाई सीनियर सिटिजन के लिए जीवन साथी की तलाश में जुटे हुए हैं जो बुजर्ग किनी कारणों से अपना जीवन साथी को चुके हैं उन्हें नट्टू भाई बीते आठ साल से ऐसे बुजर्गों की 136 से ज़्यादा परीचे सम्मेलन करवा कर शादी करवा चुके हैं इसी मुहीम के तहट गुरुगराम में 24 दिसंबर को बुजर्गों का परीचे सम्मेलन होगा कटकी टी-20 में टीम इंडिया ने शुर्ग लंका को 93 रनों से मात देते हुए रनों के लिहाद से ये भारत की सबसे बड़ी जीत है इसी के साथ ही रोहित ब्रिगेट ने तीन मैचों की टी-20 सिरीज में एक शुर्गने से बढ़त बना ली है भारते कप्तान रोहित शर्मा ने शुर्गा के खिलाव पहले टी-20 मैच में जीत कर शुरे पूरी टीम को दिया मैच के बाद रोहित ने महिंदर सिंग धोनी की चम कर तारीफ की उन्होंने कहा कि धोनी को चौथे नंबर पर उतारता सही फैसला रहा बारते टीम में मिडल ओर्डर के लिए खेलने के वाले बले बास सुरेश रहना ने यो-यो टेस्ट पास कर लिया है उन्होंने इस बात की जानकारे इस्टाग्राम पर एक तस्वीर शेयर कर अपने फैंस को दी पिछले कुछ समय से खरा फॉर्म की वजह से सुरेश रहना भाते टीम से बाहर चल रहे हैं टीम से बाहर होने की वजह से फॉर्म के साथ-साथ उनका यो-यो टेस्ट में लगातार फेल होना भी है भारतिय महिला कप्तान मिताली राज को आई-सी-सी की सालाना वंडे टीम में चुना गया खिलाल के लिए बस इतना है लेकिन आप बने रहे हमारे साथ और देखते रहे हर्याना नियूस नमस्कार